चेक वेदर दे इंटरवेल्स 2 तो 5 और 7 तो 10 रेक्विवेलन्ट और नॉट तो दो इंटरवेल्स हमें एक्विवेलन्ट का होता है जब वे सेम टाइप के हो और सेम लेंथ के हो तब हम उसे क्या कहते हैं इक्विव्वेलेंट गहते हैं या दोनो इंटरवेल के बीर beim कोर्सपोंडेंफ एक्विवेलेंट तो हम देक रहा है कि यह दोनों ही इंटरवेल क्या हैै- एक्लोशें इनिए याहनी सेम करने हैं और इसके बाद दोनों का लेंथ क्या है ठी है ठीक है इसलिए हम क्या कहेंगे कि दोनों एक्विवेलेंट है तो हम लिखेंगे since both intervals are of same length same length same length क्या है यहाँ ठीक है and same type type क्या है दोनों का closed therefore therefore both intervals are equivalent अब जैदी हमें इसमें इन दोनों इंटर्वेल के बीच में correspondence दिखाना हुआ तो कैसे दिखाएंगे यहाँ F from closed interval 2 to 5 closed interval 7 to 10 यहाँ वीं होद्च एफ यहाँ पर इन की जगह इस yards interval का कोई भी एम्रेंट लेंगे तो हमें इस interval में element मिलेगा जैसे अगर हम यहां 2 लेते हैं तो यहां 2 प्लस 5 7 मिलेगा ठीक है जदि हम 5 लेते हैं तो 5 प्लस 5 10 मिलेगा इस तरह से इसके बीच में जीतने भी element होंगे उनका हमें images में मिलेगा इसलिए हम क्या कहेंगे कि इन दोनों इंटर्वेल के बीच में 1-1 correspondence है ठीक है is 1-1 correspondence between these two intervals हम अगले question को solve करते है check whether the intervals 6 to 9 and 2 to 5 are equivalent or not यह interval right of an interval है और यह interval left of an interval है इस तरह सहम देखते हैं कि यह दोनों same type के नहीं है हलांकि इन दोनों का length equal है यहांब भी length 3 है इसमें भी length 3 है लेकिन चुकि same type के नहीं है इसलिए हम इसे equivalent interval नहीं कहेंगे हम यहां लिखेंगे since both intervals are not of same type है नहीं हिए भी आने एफ यहांबब। कि किक्ष गया ये 629 के इस चिखेंगory 1t right open interval and 225 is left open interval therefore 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 both intervals are not equivalent हमें यहां पर दोनों interval same type का होना चाहिए और साथ ही दोनों का length भी सेम होना चाहिए तब हम क्या कहेंगे कि दोनों interval क्या है equivalent और तब हम उन दोनों के बीच में one one correspondence दिखा सकते हैं इसके बाद आते हैं जून टू 2017 में पुछे के प्रश्ण में यहां है so that the intervals one to two and zero to one are equivalent sets हम देख रहें कि यह दोनों interval क्या closed interval यानी same type के हैं और यहां पर दोनों के बीच का length भी क्या समान है ठीक है यह दोनों का length one है तो हम यहां पर रिखेंगे since since both intervals are of same type and same length same type में हम यह दिखा देंगे closed और same length में हम दिखा देंगे one तोनों का length one है two minus one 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 minus zero one therefore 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 one two and zero one are equivalent हम इन दोनों के बीच में अब एक one one correspondence दिखा सकते हैं here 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 f we are mapping from interval one to two to zero to one defined as f n is equal to n minus one ठीक है पर अगर n की जगा one put करते हैं तो one minus one zero two put करते हैं तो two minus one इसी तरह से बीच का कोई भी element लेंगे तो हमें उसका image इसमें मिलेगा ठीक है तो इस तरह सम देखते हैं कि इन दोनों के बीच में one one correspondence है ठीक है यह एफ इसलिए कि यह दोनों इंटर्वल के एक्विवेलेंट है कि इज कि वान वान कि को रस पॉन्देंस विक पॉन्देंस तो इंटर्वावल इंटर्वेलेंट अब आपर एक वान पर शॉन्दे वह एफ एफ ट्रवस ती टू से वन एट टूल रहर एक्विवेलेंट और नूट यह पर यह कैसा इंतर्वाल है यह लाफ टोपन इंटर्व रह और यह राइट अंटर्वाल हुआ यह दोनों शे डैप का नहीं हुआ यह इक्विविविलन नहीं है इसमें हम वन वन correspondence नहीं दिखा सकेंगे इसलिए यह वेलेंट से भी वैलेंट जितने हमिए से आप जैवल एंद री टु टू आर नो आप दो same time because because 37 is a left of an interval and 8 to 12 this interval is a right of an interval therefore therefore there is no one one correspondence between these two intervals hence hence both intervals are not equivalent no questions thanks for watchin